Ok okay, तो चलो Part-2 को चालू करते हैं। अब देखो यार, अगर तुमने top underrated but strong character का Part-1 नहीं देखा है तो जाकर के पहले वो वाला वीडियो देखो, तुमको डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स पे उसका लिंक मिल जाएगा, तो उसको जाकर के पहले देखना, उसके बाद Part-2 देखने के लिए आना। और अगर तुम Part-2 देखने के बाद भी जाना चाहते हो तो इस पर भी कोई दिक्कत नहीं है, जाके देख सकते हो। वैसे देखो Part-1 बनाने के बाद मैंने नहीं सोचा था कि बहुत सारे लोग Part-2 का भी डिमांड करेंगे, और बहुत सारे लोगों ने बहुत सारे कैरेक्टर्स के नाम लिए थे कि भाई इनको Part-2 में होना चाहिए था। मैंने Part-2 में ऑलरेडी उनको जो है सोच रखा था, लेकिन लोगों ने भी कमेंट में कहा कि भाई उनको लो तो अच्छी बात है यार, अब ले तो लिया है, उस पर हम बात करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं एक चीज कहना चाहूंगा, क्या तुम सबने एक बात गौर किया है? मैं आजकल पहले के मुकाबले ज्यादातर लोगों को रिप्लाई नहीं दे पाता हूँ। बहुत सारे लोगों के कमेंट्स छूट जाते हैं, बहुत सारे लोगों को मैं रिप्लाई नहीं दे पाता हूँ, बहुत सारे लोगों को हार्ट नहीं दे पाता हूँ। कम ही लोग यार, गिन चुन के लोगों को मिलते हैं, because देखो सब्सक्राइबर्स भी बढ़ रहे हैं, बहुत सारे लोग कमेंट भी करते हैं, वीडियोस तुम देख रहे हो कि रेगुलर आते हैं, तो इस वजह से मैं टाइम नहीं दे पाता हूँ। तो ये सारी रीजंस हैं। लेकिन अब से मैंने ना एक चीज सोचा है, तुम सब जितने भी कमेंट करोगे ना उनमें से मैं कुछ लोगों को चूज करूंगा और उनके कमेंट्स के रिप्लाई मैं नेक्स्ट वीडियो में दूंगा। एंड इस वीडियो में मैं Part-1 में जिन जिन लोगों ने कुछ कमेंट किए थे जिनको मुझे लगता है कि रिप्लाई देना चाहिए और मुझे वो कमेंट अच्छे भी लगे थे, उनको मैं रिप्लाई भी दूंगा। और देखो जो लोग इसको टाइम पास समझ रहे हैं, मतलब वो लोग बोर हो जाएंगे, स्क्रीन में इतना टाइम दिख रहा है, यहाँ तक वीडियो को स्किप करके देख सकते हो। और जिनको कमेंट्स के रिप्लाई जानने हैं वो लोग यहाँ से देख सकते हैं। बट उससे पहले मैं एक बंदे को शाउट आउट देना चाहूंगा, because इस बंदे ने मुझे जो है इंस्टाग्राम पे भाई बहुत बार बोला कि भाई शाउट आउट दे दो, तो दे रहा हूँ। Durgesh Bhusal, shout out to you bro. और देखो मैं बहुत सारे लोगों से बात करता हूँ और बहुत सारे लोगों से नहीं भी कर पाता हूँ, इस वजह से तुम सब नाराज मत होना अगर तुमने मुझे इंस्टाग्राम पे कुछ मैसेज वगैरह किया है, मैं कभी ना कभी देख जरूर लूंगा। तो सबसे पहला कमेंट जो आता है वो है, भाई यामाटो का डेविल फ्रूट अवेकन हो चुका है। भाई देखो पहली बात यार, तुम मेरे से पूछ रहे हो या फिर जवाब दे रहे हो मेरे को समझ में नहीं आया, लेकिन मैं इसको जवाब की तरह लूंगा because first part में मैंने कहा था कि यामाटो का डेविल फ्रूट अवेकन नहीं है, लेकिन जब वो अवेकन करेगी अपने डेविल फ्रूट को तो वो एक हद लेवल स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर बन जाएगी एंड प्लस वो काइडो की डॉटर है, तो हम फ्यूचर में ऐसा समझ सकते हैं कि वो आगे जाके और ज्यादा स्ट्रॉन्ग होगी, because अभी वो काइडो से फाइट कर रही थी एंड वो बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो फ्यूचर में वो एक योंको लेवल बन सकती है, ऐसा मैंने कहा था। जिसके बाद भाई कमेंट में इस बंदे ने कहा कि भाई यामाटो का डेविल फ्रूट अवेकन हो चुका है। भाई देखो क्वेश्चन मार्क नहीं है, इस वजह से मैं सोचूंगा कि तुमने मुझे जवाब दिया है। तो देखो लोग ऐसा क्यों मानते हैं, क्योंकि सिर्फ इसी बंदे ने कमेंट नहीं किया, बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया था। Because Yamato का हाइब्रिड फॉर्म अगर तुम देखो ना, जिसे लोग अवेकनिंग फॉर्म मानते हैं, because उसके अगल बगल क्लाउड्स क्रिएट होते हैं, जैसा लूफी, लूची एंड काकू, इनके अगल बगल क्लाउड्स क्रिएट होते हैं। एंड यामाटो के हाइब्रिड फॉर्म में भी क्लाउड्स क्रिएट होते हैं। इस वजह से लोग समझते हैं कि यामाटो अपने अवेकनिंग फॉर्म में है। अब देखो ऐसा नहीं है, अगर सिर्फ क्लाउड वाला लफड़ा है ना तो बताता हूँ। लूफी जब अपने गियर फोर में जाता है तब भी उसके अगल बगल इस टाइप के क्लाउड्स क्रिएट होते हैं। तो क्या इसका मतलब यह हो जाता है कि भाई लूफी का गियर फोर भी लूफी का डेविल फ्रूट अवेकन है? नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बिकॉज हमें साफ साफ मांगा में बताया गया कि खुद लूफी कहता है गियर फाइव उसका लास्ट स्टेज है एंड फाइव एल्डर्स जो है उसके अवेकनिंग को एक्सप्लेन करते हुए नजर आते हैं। एंड देखो गियर फोर में भी जब क्लाउड है तो इसमें कोई शक नहीं है कि बिना अवेकनिंग के भी क्लाउड्स आ सकते हैं। साथ ही साथ एक और चीज पे जरा तुम फोकस करना जो कि बहुत सारे लोगों को नहीं पता है, लूफी का डेविल फ्रूट एक गॉड की पावर को होल्ड करता है, सन गॉड नीका की पावर देता है, लेकिन जो यामाटो का डेविल फ्रूट है वो भी एक गॉड की पावर को होल्ड करता है, जिसके बारे में बहुत सारे लोगों को नहीं पता होगा। अगर तुमने एनिमे या मांगा ध्यान से देखा है एंड मांगा को ध्यान से रीड किया है तो तुम वो वाले चैप्टर को खोलना एंड वो वाला एपिसोड पे जाना जहां पर काइडो वर्सेस यामाटो का फाइट चल रहा था। एंड उस फाइट में काइडो एक बात कहता है कि जो यामाटो का डेविल फ्रूट है वो गार्डियन डेटी ऑफ वानो है। अगर मैं ये वाला प्रोनाउंस सही से नहीं कर पा रहा हूं तो माफ कर देना, मेरा प्रोनाउंसिएशन थोड़ा खराब है। अब देखो काइडो का कहने का मतलब ये था कि यामाटो का डेविल फ्रूट वानो के संरक्षक देवता की पावर को रखता है। तो हाँ, यहाँ पर जो है यामाटो का डेविल फ्रूट एंड लूफी का डेविल फ्रूट दोनों जो है गॉड की पावर को रखते हैं। तो यहाँ पर पॉसिबिलिटी ये हो सकता है कि भाई गॉड की पावर है, कुछ तो सिमिलैरिटी निकल के आया। साथ ही साथ लूफी का डेविल फ्रूट जो है rare mythical Zoan devil fruit है एंड यामाटो का डेविल फ्रूट भी rare mythical Zoan devil fruit है। तो यहाँ पर ये भी एक पॉइंट है। इसके बाद जो नेक्स्ट कमेंट है, ग्रीन बुल फट्टू है, then Kizaru and Fujitora are also फट्टू, as you have seen they were traumatized by Shanks conqueror haki. First of all देखो यार, मैंने वहां पर ये नहीं बोला था कि ग्रीन बुल डरपोक है। मेरा कहने का मतलब था ग्रीन बुल जिस तरीके से भागा था ना, वो उसके फट्टू होने का निशानी देता है, वरना भाई वो तो लूफी का सर लाने का बात कर रहा था, लेकिन जो उसने हरकतें की हैं उस बेसिस पे मैंने कहा था। साथ ही साथ जो इसने एग्जांपल दिया किजारू एंड फुजितोरा का, तो देख भाई वो नॉन कैनन मूवी थी, उसका one piece के मांगा से कोई लेना देना नहीं था, उसका स्टोरी उससे कुछ भी जुड़ा नहीं था सिवाय उता के, बिकॉज उता सैंक्स की डॉटर है। ये बात जो है मांगा एंड एसबीएस में कंफर्म किया गया। नेक्स्ट कमेंट जो है मुझे अच्छा लगा, इस वजह से मैंने इस कमेंट को लिया, जो कि है सैंक्स का आने से तो मरीन फोर्ड रुक गया था, ये एडमिरल तो फिर भी अकेला आया था। भाई देखो Shanks supremacy and Marineford क्यों रुका था उसका अलग रीजन है। चलो मेन मुद्दे पे आते हैं, हमारे लिस्ट को चालू करते हैं। सबसे पहला कैरेक्टर जो मुझे लगता है कि इस लिस्ट में आना चाहिए पार्ट टू में, तो वो है विस्टा। अरे हाँ, एक और चीज मैं बताना भूल गया था कि ये वीडियो किसी तरह से रैंकिंग वीडियो नहीं है, तो इसका मतलब ये नहीं हो जाता है कि जो फर्स्ट में आया वो सबसे वीक है या फिर जो लास्ट में आया वो सबसे स्ट्रांग है, ऐसा कुछ नहीं है। ये मैंने इसलिए नंबर रखा ही नहीं है, पहला मैं ऐसे नेक्स्ट वगैरह बोल दूंगा, ठीक है। तो पहला कैरेक्टर है विस्टा। एंड देखो ये व्हाइट बियर्ड का कमांडर हुआ करता था एंड मरीन फोर्ड में इसने अपना पावर शो किया था, साथ ही साथ इसने अपना स्वॉर्ड्समैन स्किल्स भी दिखाया था। एंड विस्टा ने फाइट किया था मरीन फोर्ड में हॉकाई मी हॉक के खिलाफ। एंड you know Hawkeye कौन है भाई, जोरो का गुरुजी है। एंड हॉकाई इतना स्ट्रांग है कि यार जोरो को वो कुछ इज्जत नहीं देता, उसको एक छोटे से खंजर से हरा दिया था। लेकिन यार जब वो विस्टा से फाइट करता है तो वो उसके लिए रिस्पेक्ट दिखाता है एंड वो लोग जो है मैच को ड्रॉ में खत्म करना ज्यादा पसंद करते हैं। अब देखो इसका मतलब ये नहीं हो जाता है कि विस्टा एंड हॉकाई का पावर लेवल सेम है, देखो ऐसा नहीं है। विस्टा का स्वॉर्ड्समैन स्किल हॉकाई मिहॉक के आसपास है, जिस वजह से हॉकाई मिहॉक ने पहले तो उसके स्वॉर्ड्समैन स्किल को लेकर के थोड़ा जांच पड़ताल किया कि वो कैसा बंदा है, कैसे लड़ता है। एंड हॉकाई ने ये देखा कि नहीं भाई वो अच्छा तलवारबाज है, इस वजह से उसने रिस्पेक्ट दिखाया। एंड देखो यार व्हाइट बियर्ड का कमांडर है तो विस्टा भी वीक तो बंदा होगा नहीं। साथ ही साथ अगर हम बात करें पावर की तो मुझे अब भी लगता है, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है कि हॉकाई जो है हरा देता अगर पावर के मामले में जाए, लेकिन स्वॉर्ड्समैन स्किल मतलब तलवारबाजी, एंड तलवारबाजी के मामले में कुछ आसपास भटकता है। वैसे मैं इस कैरेक्टर को आगे आने वाले टाइम पे एक्शन में देखना चाहूंगा कि इसका एक्चुअल पोटेंशियल क्या है, ये कितना ज्यादा स्ट्रांग है। नेक्स्ट जो कैरेक्टर मुझे लगता है वो है सिकी द गोल्डन लायन। अब देखो ये वाला बंदा जो है ना, ये पहले वाले पार्ट में भी आने वाला था, लेकिन मैंने इसको नहीं लिया बिकॉज वीडियो काफी ज्यादा लंबा हो गया था और इस वजह से मैंने इसको नहीं लेना सही समझा एंड इसमें इस बंदे को लिया जा रहा है। देखो सीके द गोल्डन लायन को मैंने इसलिए लिया ना कि बहुत सारे फैंस जो है one piece की मूवी को कैनन समझ लेते हैं, मतलब उनके हिसाब से ऐसा है कि भाई one piece का मूवी, एनिमे, मांगा सब एक हिसाब से चलता है, तो ऐसा नहीं है। एक्चुअली में मांगा, एनिमे ये सब अलग चलते हैं एंड मूवी एक अलग डायमेंशन समझ लो। वो ऐसा है कि मूवी में जो कुछ भी हुआ ना उसका रियल स्टोरी लाइन से कुछ लेना देना नहीं है। हाँ कैरेक्टर्स कुछ कुछ जो है कैनन हो सकते हैं, कुछ कुछ कैरेक्टर्स जो है one piece के मांगा और एनिमे में एग्जिस्ट करते हैं, लेकिन मूवी में जो कुछ भी उनके साथ कांड हुआ है उनका कोई लेना देना नहीं है। बिकॉज ये बंदा यार रॉजर का राइवल हुआ करता था एंड रॉजर के साथ इसने वन वी वन फाइट किया था समुद्र में, और वो एक लौता ऐसा फाइट है one piece के इतिहास का जो कि समुंदर में लड़ा गया था एंड वो फाइट ड्रॉ है। अब देखो बहुत सारे लोग बोलेंगे कि भाई शैंक्स और काइडो का फाइट भी तो समुद्र में लड़ा गया था, तो ऐसा नहीं है, वहां पर उन दोनों के बीच में कोई फाइट नहीं हुआ था, वरना भाई हमें कुछ ना कुछ घाव वगैरह दिखाया जाता है शैंक्स के ऊपर, बिकॉज हम सबको पता है काइडो कितना ज्यादा स्ट्रांग है। हाँ कुछ ना कुछ किसी ना किसी तरीके से शैंक्स ने काइडो को कन्विंस कर लिया मरीन फोर्ड मत जा बोल करके, लेकिन उन दोनों के बीच में समुद्र में फाइट नहीं हुआ। लेकिन सिक्की वर्सेस रॉजर वाला फाइट जो है ये वाला मांगा में देख के ऐसा हमें लगता है कि समुंदर में ही ये वाला फाइट लड़ा गया था एंड वो फाइट ड्रॉ रहा था। साथ ही साथ सीकी ने जब मरीन फोर्ड में हमला किया था तो उसको रोकने के लिए सेनगोकू एंड गार्प दोनों साथ में फाइट किए थे। उसके बाद जाकर के सिकी जेल में घुसा था, आई मीन इम्पेल डाउन में। बट इस बंदे को मैं फ्यूचर में देखना चाहूंगा बिकॉज ये बंदा उन कैरेक्टर्स में से है जो फ्यूचर में रिटर्न करेगा। नेक्स्ट कैरेक्टर जो आता है मेरे हिसाब से वो है पॉटगस डी एस। देख भाई, ये बंदा मरीन फोर्ड में स्पॉट डेथ मरा था एंड इसको मारा किसने था? आकाइनो, जो कि अभी के टाइम पे फ्लीट एडमिरल है, जिस वजह से इस बंदे को फालतू का हेट मिलता है। देख भाई, मरीन है यार, और इसका जस्टिस सबसे चूतिया है, मैं ये मानता हूँ, लेकिन ये बंदा पायरेट से हेट बहुत ज्यादा करता है। अब हेट क्यों करता है इसका कुछ अलग पास्ट होगा, लेकिन इस बंदे को फैंस फालतू का हेट करते हैं। हाँ, इसको मारा था इसने, मैं मानता हूँ, लेकिन एस को हर कोई मारना चाहता था। वहां पे मरीन के साइड में हर कोई उसको एग्जीक्यूट करना चाहता था, गार्प को छोड़ के, लेकिन गार्प इमोशनल था बेचारा, एंड वो बात अलग है, एंड उसको साइड में रख दो। लेकिन एस कितना स्ट्रांग था, देख भाई, इस बंदे ने जिनबे के साथ फाइट किया था, साथ ही साथ ये व्हाइट बियर्ड का सेकंड डिवीजन कमांडर में गिना जाता था, प्लस ये रॉजर का बेटा था एंड उन कैरेक्टर्स में से आता था जिसके पास कॉन्करर हाकी था। अगर आज के टाइम पे एस जिंदा होता तो वो फ्यूचर में आगे जाकर के एक योंको लेवल जरूर बनता। पायरेट किंग का गारंटी नहीं दे सकता, लेकिन योंको लेवल तो जरूर होता। प्लस अगर व्हाइट बियर्ड एंड एस दोनों जिंदा होते तो व्हाइट बियर्ड इसको बहुत ज्यादा ट्रेनिंग देता एंड इसको बहुत ज्यादा स्ट्रांग बना के छोड़ता, एंड एस भी हमें आगे जाकर के व्हाइट बियर्ड पायरेट्स को लीड करता हुआ दिखाई दे सकता था, लेकिन अफसोस ये चीज नहीं हो पाया। मर गया लूफी का बड़ा भाई। नेक्स्ट आते हैं, वो भी लूफी का बड़ा भाई ही है, वो है सैबो। एंड देखो सैबो को रेवोल्यूशनरी आर्मी में सेकंड हैंड कमांड माना जाता है एंड ये कितना स्ट्रांग है भाई, इसने ड्रेसरोजा में फुजितोरा से फाइट किया था, साथ ही साथ जीसस बर्गस को इसने एक तरफा कूटा था। प्लस अभी के टाइम पे ये एस के डेविल फ्रूट का यूजर भी है और फ्यूचर में आगे जाकर के नो डाउट ये बंदा अगर जिंदा बचता है तो डेविल फ्रूट को अवेकनिंग भी करेगा। लेकिन जानते हो इसको खास बात क्या बनाता है, इस बंदे के पास अकॉर्डिंग टू मी, मेरे को जहां तक लगता है इसके पास जो है किसी खास तरह का हाकी है या फिर किसी खास तरीके का टेक्निक है। बिकॉज अगर तुम सैबो को फाइट करते हुए देखे हो तो वो किसी खास तरीके का आर्मामेंट हाकी कोट करके ड्रैगन क्लॉ टाइप का यूज करता है। एंड फ्यूचर में इसके बारे में भी बताया जाएगा। जिस तरीके से रियू हमें इंट्रोड्यूस किया गया था उसी तरीके से ये भी इंट्रोड्यूस किया जाएगा और ये भी किसी खास तरीके से आर्मामेंट हाकी का कोई वर्जन होगा, ऐसा मेरे को लग रहा है। एंड देख भाई, ये बंदा वीक नहीं है, ड्रैगन उसके ऊपर बहुत ज्यादा भरोसा करता है और ये बंदा अगर जिंदा रहता है, बिकॉज देखो इमू सामा ने इसके ऊपर क्या दे के मारा है पता नहीं, वो आइलैंड ही पूरा डिस्ट्रॉय कर दिया, लेकिन अगर सैबो जिंदा बचता है तो हंड्रेड परसेंट ये आगे जाकर के बहुत ज्यादा स्ट्रांग होने वाला है। नेक्स्ट कैरेक्टर जो मुझे लगता है इस लिस्ट में होना चाहिए वो है मैगलिन या मैजिलिन। देख भाई, ये बंदा का पावर Underrated नहीं है, लेकिन लोग इसको नजरअंदाज कर देते हैं बिकॉज मुझे जहां तक लगता है ये बहुत पहले इंट्रोड्यूस किया गया था, इसके बारे में हमें ज्यादा कुछ तो पता है नहीं। बट ये बंदा इम्पेल डाउन में क्या क्या कांड किया है ना भाई, इम्पेल डाउन आर्क अगर तुम देखो तो तुमको पता होगा भाई, एक टाइम के लिए इसने ब्लैक बियर्ड पायरेट्स के खिलाफ डोमिनेट किया था। एंड देखो ये वो कैरेक्टर है जिसे लूफी ने अभी तक हराया नहीं है। वैसे इस कैरेक्टर को मैं फ्यूचर में देखना चाहूंगा कि ये आगे जाके क्या कांड करता है एंड इसको देखने में मजा आएगा। वैसे इसके बारे में ज्यादा कुछ बात करने के लिए है नहीं, पर ये लिस्ट में होना बनता है। इसके बाद जो नेक्स्ट कैरेक्टर आता है वो है एनरू, एनल, जो कहना चाहो कहो। देख भाई ये कैरेक्टर भी क्रोकोडाइल के साथ जिस तरह से हुआ था उसी तरीके से इसके साथ भी हुआ था, बिकॉज इस कैरेक्टर के पास बिजली वाली पावर है, इसका लूगिया डेविल फ्रूट पावर है एंड ये बिजली के झटके देके कितनों को पीटा था बताने की जरूरत नहीं है। लेकिन लूफी के खिलाफ इसका पावर काम नहीं करता बिकॉज लूफी जो है एक रबर है। ये बंदा अपने ओपोनेंट्स को बिजली के झटके देके हरा सकता है। अब देखो स्ट्रॉन्ग हाकी यूजर्स के खिलाफ काम करेगा कि नहीं ये बात का बिल्कुल भी नहीं पता, लेकिन ये उन बंदों में से एक है जो फ्यूचर में न्यू वर्ल्ड में एंटर करेगा एंड वापस अगर ये आएगा तो बहुत ज्यादा तबाही मचाएगा। बस मुझे एक चीज देखना है कि ये क्या चीजें ला के नया रिवील करता है और ये किसके साइड होता है। एंड इस बंदे को ओडा जो है आगे जाकर बहुत ज्यादा स्ट्रांग दिखा सकते हैं। मुझे नहीं लग रहा है कि योंको लेवल होगा, पर कमांडर लेवल तो हो ही सकता है। साथ ही साथ अगर स्ट्रॉन्ग हाकी वाला लफड़ा नहीं घुसाते हैं ओडा तो फिर ये बंदा भाई योंको के खिलाफ भी अपनी पावर शो कर सकता है, वो भी तगड़ी वाली। हाँ तो यार फाइनल कैरेक्टर पे आएंगे क्योंकि ये वीडियो भी काफी ज्यादा लंबा बन चुका है और अगर तुम कहोगे तो थर्ड पार्ट भी बना दूंगा, पर फिलहाल के लिए Part-2 का फाइनल कैरेक्टर को लेके एंड करते हैं। एंड जो फाइनल कैरेक्टर है वो है यूस्टास किड। किड को इस लिस्ट में क्यों रखा जाता है बताता हूँ। देखो जब किड इंट्रोड्यूस किया गया था इसको लूफी के राइवल के रूप में इंट्रोड्यूस किया गया था, लेकिन ये बंदा लॉ जितना भी इंपॉर्टेंट कैरेक्टर नहीं बन पाया। इसको ओडा ने उस तरीके से नजरअंदाज किया जितना तुम सोच भी नहीं सकते, बिकॉज एक टाइम पे इसको तुम राइवल बता रहे हो लेकिन ये बंदा क्या कर रहा है इसके बारे में तक पता नहीं है। और अगर ओडा इसके बारे में भी बताने जाते तो भाई कहीं ना कहीं one piece आज के टाइम पे 30-40 चैप्टर तो और आगे होता। वैसे किड के पास्ट को लेकर के ओडा ने जो है एसबीएस में काफी ज्यादा चीजें रिवील की हैं एंड मैंने उसके ऊपर जो है किड का पास्ट कैसा था, उसका क्रू कैसे बना, वो सारी चीजों को लेकर के मैंने जो है एक वीडियो बना रखा है जिसे तुम जाके देख सकते हो। तुमको डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स दोनों जगह लिंक मिल जाएगा किड का पास्ट को लेकर। अब आते हैं इसके पावर को लेकर। देखो इसने लॉ के साथ मिलके बिग मॉम को हराया है, बट आगे जाके किड भी एक योंको लेवल कैरेक्टर हो सकता है। बट हाँ ये बंदे के ऊपर और ज्यादा ओडा को फोकस करना चाहिए था। मैं पर्सनली चाहता था कि किड भी एक योंको बन जाए, पर फिलहाल के टाइम पे ये तो एल्बाफ गया है एंड एल्बाफ में क्या उखाड़ता है देखते हैं। लेकिन ये मेरा लिस्ट था। अब तुम सब अगर कमेंट में चाहो तो कुछ पूछ सकते हो, साथ ही साथ तुम सब अगर Part-3 चाहते हो तो उसका भी डिमांड कर सकते हो। एंड कुछ और भी बात है तो वो भी बोल सकते हो। साथ ही साथ लाइक सब्सक्राइब वाली फॉर्मेलिटी पूरा कर देना और हाँ मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना मत भूलना। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।